आज आपको कोकोनेट चोकलेट बॉल्स बनाना सिखा रहे हैं जिसके लिए हमने 200 ग्राम डेसेकेड़ कोकोनेट लिया है और 200 ग्राम ही कंडेंस्ट मिल्क लिया है इन दोनों को अच्छी तरह से मिक्स कार लेंगे कोकोनेट में हमने कंडेंस्ट मिल्क को डालकर अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है अब हम इसको कवर करके चार से पांच गेंटे या पूरी रात इसको फ्रीज में राक देंगे तांके यह आच्छी तरह से सैट हो जाए और इसके तरह से बॉल्स बन जा जाए यहां हमने 200 g dark chocolate ली है आप milk chocolate भी इस्तमाल कर सकते हैं और 100 g white chocolate यह हम garnish में इस्तमाल करेंगे इन दोनों chocolates को हम melt कर लेंगे और यह छोटे cupcakes liner है इनमें हम balls को set करेंगे अगर आपके पास नहीं है तो आप किसी plate या butter paper पर balls को set कर लें चॉकलेट को हम double boiler पर melt कर लेंगे जिसके लिए हमने एक sauce pan में पानी को गरम कर लिया है उसके उपर एक bowl को रख देंगे और इसमें चॉकलेट डाल देंगे पानी की बाप से चॉकलेट मेल्ट हो जाएगी चॉकलेट अच्छी तरह से मेल्ट हो गी है अब हम इसको निकाल के ठंडा कर लेंगे और white चॉकलेट को भी इसी तरह double boiler पर melt कर लेंगे चॉकलेट को हमने पिगला लिया है अब हम coconut balls बना लेंगे एक चमच ले लिया है इस तरह बॉल्स बना लेंगे सारी चमच से इस तरह पोकोनेट का मिक्स्चर लेने से सारी बॉल्स का सैज एक जैसा होगा पोकोनेट बना लिया है और चकलेट भी ठंडी होगी है अब कप केक्स लाइनर इस तरह लगा देंगे और कोकोनेट बॉल्स चॉकलेट में डिप करके कपकेक्स लाइनर में डालते जाएंगे कोकोनेट बॉल्स को चॉकलेट में डिप कर लेंगे और इस तरह कपकेक्स लाइनर में डालते जाएंगे अगर आप उसे कांटे और चमल से नहीं हो रहे तो आप इस तरह कोकोनेट बॉल्स चॉकलेट में डिप करके हाथ उसे इस तरह डालते जाएंगे झालते जाएंगे कोकनेट बॉल्स को हमने चॉकलेट में डिप कर दिया था अब हम वाइट पिगली हुई चॉकलेट को बटर पेपर की कॉन में डाल देंगे अब हम वाइट चॉकलेट से उपर डजाइन बना लेंगे झाल कोकोनेट चोकलेट बॉल्स बार हमने वाइट चोकलेट लगा दिये अब हम इनको ठंडा कर लेंगे कोकोनेट चोकलेट बॉल्स को हमने निकाल लिया है और यहां पर हमने कुछ वाइट चोकलेट साथ बॉल्स बना लिया है और उपर ब्लैक चोकलेट लगा दिया है आप कोकोनेट चोकलेट बॉल्स को बच्चों की बर्डे पार्टी में बना सकते हैं और ऐसे गिफ्ट भी किसी को दे सकते हैं आप भी इसको जुरूर बनाएगा और बताएगा कोकोनेट चकलेट बाल्स कैसे बनें अगर आपको रैस्पी अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें अलाहफीज